कैसे पता चलेगा delivery नॉर्मल होगा कि सिजेरियन? आजकल गर्भ धारण करना और गर्भावस्था में सब कुछ ठीक बना रहे, इसकी गारंटी बहुत कम हो गई है, जिसके चलते normal delivery की संभावना भी बहुत कम हो गई है और गर्भावस्था में कॉम्प्लिकेशन के चलते डॉक्टर को भी सिजेरियन करना पड़ता है। तो इस video को दो पार्ट में बनाई हूँ, जिससे मैं सबसे पहले आपको normal delivery के बारे में और उसके लक्षण बताई हूँ कि आपको इन संकेतों से पता चल सकता है कि आपकी normal delivery होगी कि सिजेरियन। और दूसरे पार्ट में मैंने आपको सिजेरियन के बारे में बताया है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि video के आने वाले नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं normal delivery के बारे में। सबसे पहले बता दें कि normal delivery कैसे होता है। इसमें वजाइना से शिशु को जन्म दिया जाता है। इस तरह की delivery में किसी भी तरह की सर्जरी की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन हाँ, कई बार वजाइना में हल्का सा कट दिया जाता है ताकि शिशु आसानी से बाहर आ सके, लेकिन उस कट की रिकवरी बहुत जल्दी हो जाती है। लेकिन यह ज़रूरी नहीं कि हर महिला जिसका normal delivery हो रही हो उसकी वजाइना में इस तरह का कट दिया जाए। यह आपकी वजाइना की आकार और आपके बच्चे की ग्रोथ पर निर्भर करता है। अगर आपका संपूर्ण pregnancy बिना किसी कॉम्प्लिकेशन वाली होती है तो आपको हर संभव प्रयास करना चाहिए normal delivery के लिए, क्योंकि normal delivery के रिकवरी बहुत जल्दी होते हैं और इससे आपको शारीरिक रूप से आगे चलकर कोई भी दिक्कत नहीं आती। जहाँ तक normal delivery से दर्द का सवाल है तो normal delivery में दर्द बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन मातृत्व के उस सुख के आगे normal delivery का वह दर्द बहुत कम लगता है। हर महिलाओं में pregnancy के लक्षण और समस्याएं अलग-अलग होती हैं। बहुत सी महिलाएं ऐसी होती हैं जिनकी पूरी pregnancy बिना किसी कॉम्प्लिकेशन के निकल जाती हैं और delivery के वक्त ज़्यादा पेन नहीं होता। और बहुत सी महिलाएं ऐसी भी होती हैं जिनकी pregnancy में कुछ न कुछ समस्याएं रहती हैं और delivery के टाइम पे भी बाकियों की अपेक्षा उनको ज़्यादा दर्द होता है। वो महिलाओं के स्ट्रेंथ पर निर्भर करता है। आपको यही सलाह देंगे कि अगर डॉक्टर आपको normal delivery के लिए बोलता है तो आप पहले से ही हर संभव प्रयास कीजिए normal delivery के लिए, क्योंकि normal delivery में रिकवरी बहुत ही जल्दी से होता है। अब मैं आपको बताती हूँ normal delivery के लक्षण। तीस चालीस सप्ताह के बीच भ्रूण अपनी स्थिति बदलता है और इस दौरान उसका मस्तिष्क या सिर नीचे की ओर आता है, जिससे पता चलता है कि अब प्रसव होने वाला है। जब इसे देखा जाता है तो ऐसा लगता है कि बच्चा अपनी सामान्य स्थिति से नीचे आ गया है। शिशु के सिर से वजाइना पर ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, जिससे कि बार-बार यूरिन जाने की इच्छा होती है। पीठ के निचले हिस्से के जोड़ों और मांसपेशियों में ज़्यादा खिंचाव महसूस होने लगता है।
पीठ के निचले हिस्से में ऐंठन और दर्द महसूस होता है। शिशु के पेल्विक में जाने की वजह से उसकी मूवमेंट में कमी आने लगती है। आप वेजाइना स्राव में वृद्धि देख सकती हैं। यह सफ़ेद या गुलाबी रंग का होता है और कभी-कभी थोड़ा ब्लड भी निकल जाता है। यह एक स्वस्थ सामान्य गर्भावस्था का संकेत है। ब्रेस्ट में दर्द भी सामान्य प्रसव का संकेत होता है। जैसे कि अंतिम चरण में पहुंचती हैं तो ये भारी और असहज महसूस हो सकते हैं। पानी की थैली के टूटने की प्रक्रिया भी आमतौर पर प्रसव के दौरान होती है। कभी कभी यह शुरुआत से पहले भी हो सकती है। ऐसे में तत्काल डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए और डॉक्टर से क्लियर कर लेना चाहिए कि आपकी नॉर्मल होगी कि सिजेरियन डिलीवरी होगी।